स्टार्ट करते हैं चाप्टर नमबर 47 and the chapter number 47 is scientists. तो चलिए देखते हैं क्या है इस चाप्टर में? Scientists are people who have expert knowledge of one or more of the natural and physical sciences. So scientists जो होते हैं, वे ज्ञानिक जो होते हैं, वो वो लोग होते हैं जिनके पास एक knowledge होती है, बहुत अच्छी knowledge होती है, एक या एक से ज्यादा प्राक्रतिक या फिर शारीरिक विज्ञान की. So identify the following scientists हमें इन scientists को identify करना है और answer देना है इन questions का. तो आपको ये पहले number one point पढ़ना है, चलिए पढ़ते हैं. One of the best known physicians in Indian Ayurvedic medicine. Indian भारती है, Ayurvedic medicine है, उसमें एक बहुत best physician थे, who know the fundamentals of genetics. जो genetics के fundamental जानते थे, even 2000 years ago, 2000 साल पहले. He knew the factors determined the sex of child. वो factor जानते थे, जो कि तै करते हैं कि बच्चे का sex क्या होगा. मतलब बच्चा जो है वो लड़का होगा या लड़की होगा. तो ऐसे वो great physician थे. Genetics का मतलब बच्चों कि जैसे होता है ना, हमारी शकल हमारे parents से बहुत मिलती है, या हमारे दादा-दादी से मिलती है, तो क्यों होता है ऐसा? ऐसा genetics की वज़ा से होता है. तो चलिए, अब इस information के base पर कुछ questions पूछे गए हैं, हम से, हम उनके answer देते हैं. What is the name of this physician? इस physician का क्या नाम था? इस physician का नाम था चरका, ओके? इस physician का नाम था चरका, write the name of the king in whose period this physician lived, यह physician किस राजा के शासन में जीवित था, तो वो थे कनिशका, ओके? तो किंग कनिशका के जब राज था, उनका राज्य था, तब यह physician थे, ओके? तो number two पे चलते हैं, regarded as the father of the plastic surgery, इन्हें कहा जाता है, plastic surgery का जनक, father, he devised an artificial nose more than 2500 years ago in India, इन्होंने 500 साल पहले भारत में एक artificial nose लगा दी थी, he also performed eye operations for cataract, और इन्होंने eye operation भी किया था, मोतिया बिंद के लिए, cataract के लिए, कितने साल पहले? पच्चिस सो से भी ज्यादा साल पहले, okay, so what is the name of this surgeon? Insurgent का क्या नाम था? Insurgent का नाम था सुषरुता, क्या नाम था? सुषरुता, S-U-S-H-R-U-T-A, name the vegetable of which he discovered the medicinal value, तो कौन सी सबजी ऐसी थी, जिसमें इन्होंने बताया था, कि medicine जैसे good होते हैं, और इनसे बहुत सारी problems हम ठीक कर सकते हैं, वो सबजी थी garlic, जिसे हम कहते हैं, lesson, right? तो चलिए, आगे चलते हैं, Considered the father of modern chemistry in India, भारत में modern chemistry का इन्हें जनक कहा जाता था, इन्होंने convert किया the waste cattle bones को, इन्होंने waste cattle bones को, जो बेकार cattle की bones थी, उसे convert किया, बदल रिया into a medicinal compound from which a nerve tonic was made. एक ऐसे medicinal compound में, जिससे बाद में एक nerve का tonic बनाया गया, तो कौन थे ये scientist? प्रफुल्ला, चंद्र, रे, right? और कौन से year में इन्होंने वो tonic बनाया? तो वो year था 1896. Now, let's see the number 4. Famous थे ये for discovering a tonic, एक tonic बनाने के लिए, जो की बढ़ाता था, internal power of human being. मानव की अंदरूनी शक्ती. तो ये वैद्य कौन थे? What is the name of this वैद्य? च्यवना, ओके? और रेकेट में लिखा हुआ है, रिशी. च्यवना रिशी थे ये. और इनके tonic का नाम क्या था, जो की अभी भी popular है, च्यवन प्राश. तो आप में से भी कई लोग च्यवन प्राश खाते होंगे ना बच्चों, जरूर खाईए और विंटर्स में तो जरूर खाना ही चाहिए. अब आपको यहां पर भारत के महान साइन्टिस्ट के बारे में, जो बहुत साल पहले, बहुत बड़े-बड़े experiments और discoveries कर चुके हैं, उनके बारे में पता चला है. So, please learn all these things and इसी के साथ यह चाप्टर फिनेश होता है. Thank you.